बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे रमज़ान महीने के लिए बिल्कुल नई रेसिपी क्रिस्पी पिज़्ज़ा रोल। आप इसे ज़्यादा बनाकर डीप फ्रीज़र में रखकर 10 से 12 दिनों तक स्टोर भी कर सकते हो। हमने इस कुरकुरे पिज़्ज़ा रोल को बच्चों के लिए ख़ास तौर पर बनाया है। एक बार आपने इसको बना लिया तो बच्चों के साथ बड़े भी इसी रोल पर टूट पड़ेंगे, इतने ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। तो चलिए इस मज़ेदार से क्रिस्पी पिज़्ज़ा रोल को किस तरह बनाते हैं देख लेते हैं। पिज़्ज़ा रोल बनाने के लिए यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू ली हूँ, इसका छिलका निकाल ली हूँ। अब इस तरह का कोई भी क्रशर ले लेंगे और इससे हमें एकदम बारीक क्रश करना है। इस तरह से हम आलू को क्रश करके लेते हैं ना तो एकदम अच्छे से बारीक हो जाते हैं, बड़े-बड़े टुकड़े बिल्कुल भी नहीं रहते। यहाँ पर सभी आलू को मैंने क्रश कर ली हूँ। अब हम पिज़्ज़ा रोल बना रहे हैं ना, तो जो चीज़ें पिज़्ज़ा में डालते हैं वही सब चीज़ें इसमें डालेंगे। तो एक चम्मच फुल भर के कुटी हुई लाल मिर्च ली हूँ, एक चम्मच भर के काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच इसमें ऑरिगेनो डालेंगे। तो अगर नहीं है आपके पास तो भी कोई बात नहीं, नहीं डालेंगे तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मेरे पास है तो एक चम्मच मैं डाल रही हूँ यहाँ पर। अब इसमें मैं डाल रही हूँ देखिए मैजिक मसाला मैगी का। तो ये बाज़ार में आसानी से मिल जाता है, सिर्फ पाँच रुपये का पैकेट ही मिलता है। अगर नहीं है आपके पास तो इसकी जगह पर आप चाट मसाला पाउडर भी डाल सकते हो। नमक डाल देते हैं टेस्ट के हिसाब से। अब यहाँ पर हम देखिए पिज़्ज़ा रोल बना रहे हैं ना, तो इसके लिए टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च को डालेंगे। तो बाहर जो बाज़ार में पिज़्ज़ा मिलता है तो उसमें ये तीनों चीज़ें डाली ही डाली जाती है। तो यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर ली हूँ मैंने, एकदम लाल कलर के। और देखिए उसके जो बीज होते हैं ना मैंने निकाल ली हूँ और फिर एकदम बारीक बारीक काटी हूँ। यहाँ पर एक बड़े साइज़ की प्याज थी, इसे भी बारीक बारीक काट ली हूँ। एक बड़े साइज़ की शिमला मिर्च थी तो इसे भी एकदम बारीक काटी हूँ। तो बच्चों के लिए बना रहे हैं ना तो बिल्कुल बारीक बारीक काटना, अपने जितना भी हो सके उतना बारीक काट लेना, क्योंकि मुँह में आता है तो बच्चे निकाल कर फेंक देते। तो एकदम बारीक बारीक काट ली हूँ मैंने। ये सभी चीज़ें डाल देते हैं हम, इससे पिज़्ज़ा रोल में बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाएगा। यहाँ पर चार से पाँच बारीक कटी हुई हरी मिर्च ली हूँ मैंने। तो देखिए आगे भी मैंने कुटी हुई लाल मिर्च डाली, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। और बारीक कटा हुआ हरा धनिया ये भी डाल देते हैं।
अब यहाँ पर बच्चों का सबसे फेवरेट टमाटर केचप डालेंगे तो चार से पाँच चम्मच मैंने टमाटर केचप ले ली हूँ। पिज़्ज़ा की तरह टेस्ट लाने के लिए यहाँ पर हम डालेंगे चार से पाँच ब्रेड की स्लाइस। तो देखिए यहाँ पर मीडियम साइज़ की ब्रेड की स्लाइस है और चारों किनारियाँ मैंने इसकी निकाल ली हूँ। तो ब्रेड को मैं तोड़कर डाल देती हूँ। ब्रेड तोड़कर डालेंगे ना तो एक तो ये फ़ायदा होगा कि पिज़्ज़ा की तरह ही टेस्ट आएगा और जो आलू का और सब्जियों का पानी होता है ना वो भी अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर लेगा। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इस तरह से हमें देखिए पिज़्ज़ा बेस की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। ब्रेड तो हर किसी के घर में होते तो आप आसानी से इसे बना सकते हो। और जो भी आलू का सब्ज़ी का पानी हो तो वो ब्रेड अच्छे से सोक कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है। हमने जो भी चीज़ें इसमें डाली है ना तो जो पिज़्ज़ा में डालते बस वही चीज़ें डाली है। झटपट बनकर तैयार हो जाता है और खाने में बिल्कुल आपको टेस्ट तो पिज़्ज़ा की तरह ही लगेगा। यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से इसे मैंने मिक्स कर लिया आटे की तरह। अगर आपको लगे कि ये ढीला लग रहा है तो एक दो ब्रेड और डाल सकते हो आप। इस टाइम पर देखिए आप टेस्ट करके देख सकते हो, अगर आपको कुछ कम ज़्यादा लगे तो डाल सकते हो। अब देखिए इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें मोज़रेला चीज़ डालना है, क्योंकि अगर पहले ही हम इसमें मिक्स कर देते ना तो चीज़ जो है मेल्ट होने लगता है। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है, इसमें मैं मोज़रेला चीज़ 100 ग्राम डाल रही हूँ। अगर आपको ये नहीं डालना है ना तो इसकी जगह पर आप देखिए इस तरह से चीज़ क्यूब आता है तो इसे भी हमने जिस तरह से आलू को क्रश करके लिया था ना तो इसे क्रश करके डाल सकते हो। लेकिन यहाँ पर मैं मोज़रेला चीज़ डाल रही हूँ, क्योंकि बच्चों को ज़्यादा ये पसंद आता है और ये रबड़ की तरह खींचे जाता है ना तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये सौ ग्राम मोज़रेला चीज़ डाल देते हैं हम। पिज़्ज़ा में तो चीज़ वगैरह डाला ही जाता है और बच्चों को काफ़ी पसंद आता है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आ जाता है। हल्के हाथों से इसे मिक्स कर लेंगे ताकि जो चीज़ है वो अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए। चीज़ की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हो इसमें। तो ना ही हमको पिज़्ज़ा बेस बाहर से लाने की ज़रूरत है, ना ही पिज़्ज़ा बेस घर में बनाने की ज़रूरत है, ना ही जो पिज़्ज़ा का मसाला होता है ना उसे अलग से तैयार करने की ज़रूरत है। सभी चीज़ें एक ही इसमें आ गई है तो बहुत ही जल्दी काम हो जाता है और फटाफट ये PizzaRoll हमारे बनकर तैयार हो जाते हैं। बच्चे जब पूरे दिन का रोज़ा रखते हैं और आप इफ्तारी में इस तरह से बना कर दोगे ना PizzaRoll, तो बच्चों की खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। रोल बनाने के लिए हाथों पर थोड़ा तेल लगा लेंगे और ये थोड़ा मिक्सचर ले लेते हैं। तो बड़ा छोटा रोल आप अपने हिसाब से बना सकते हो। इस तरह से पहले थोड़ा गोल गोल कर लेंगे। यहाँ पर थोड़े छोटे साइज़ के रोल बना रही हूँ मैं। ये देखिए इस तरह से उंगलियों की मदद से इसे गोल गोल कर लेना है। बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। आपको अगर बड़े बनाना है तो बड़े रोल भी बना सकते हो, छोटे बनाना है तो छोटे भी बना सकते हो। ये देखिए अब इस तरफ से दोनों तरफ से इस तरह से हम दबा देंगे। ये देखिए इतना लंबाई में मैंने बनाई हूँ। दोनों तरफ से इस तरह से थोड़ा थोड़ा दबा देंगे ताकि इसका शेप भी दिखने में अच्छा दिखे। ऐसे ही रोल मैं सारे बनाकर प्लेट में रखते जाती हूँ।
बच्चे भी जब देखेंगे ना इस तरह से तो बच्चों को भी बनाने का शौक़ होगा, क्योंकि ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं और बच्चों के तो बहुत ही फेवरेट होते हैं। तो यहाँ पर सारे रोल बनाकर तैयार कर ली हूँ मैंने और सिर्फ चार आलू से हमारे 45 के करीब रोल बनकर तैयार हुए हैं। अगर आपको इस टाइम पर इसे स्टोर करना हो तो स्टोर करने के लिए क्या करना, आपने थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर ले लेना और कॉर्नफ्लोर में इस तरह से इसे डिप कर कर अच्छे से लगा लेना है और फिर कोई भी एयर टाइट डब्बे में डालकर आप इसे 10 से 12 दिन के लिए डीप फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हो। इसकी वजह से क्या होगा कि कॉर्नफ्लोर की वजह से आपस में एक दूसरे से ये चिपकेंगे नहीं। तो थोड़े मैं इस तरह से कॉर्नफ्लोर का आटा लगाकर रख दूंगी क्योंकि मुझे थोड़े स्टोर करना है और बाकी के मैं फ्राई करूंगी। तो जो स्टोर करना है उसी को आपने इस तरह से सूखा कॉर्नफ्लोर लगा कर रखना है ताकि आपस में चिपके नहीं। बाकी जो फ्राई करेंगे ना हम तो उसके लिए हमें कॉर्नफ्लोर का घोल बनाना होगा। ये देखिए इस तरह से आपस में चिपकेंगे भी नहीं और 10 से 12 दिन तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हो, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। अब देखिए रोल को फ्राई करने के लिए इसका एक घोल बना लेते हैं। तो यहाँ पर आधी कटोरी मैंने मैदा ली हूँ और आधी कटोरी कॉर्नफ्लोर लेंगे। कॉर्नफ्लोर की वजह से ये अच्छे से क्रिस्पी होते हैं। थोड़ा सा नमक डाल देते हैं ताकि ऊपर से भी टेस्ट आ जाए। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका घोल बना लेंगे। इसमें लम्स ना रहे, इस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। ये देखिए इस तरह से मैंने थोड़ा सा गाढ़ा घोल बनाई हूँ। अब हमें फ्राई करना है रोल को, तो इसमें ही डिप करके हम अच्छे से इसे फ्राई करेंगे। तो देखिए इस तरह से एक उठाकर इसमें डिप कर लेना है और फ्राई कर लेना है। स्टोर किए हुए रोल को भी आपको जब भी फ्राई करना हो ना तो इस तरह से घोल बनाकर फिर उसमें डुबाकर फ्राई कर लेना। PizzaRoll को फ्राई करने के लिए कढ़ाई में तेल मैंने अच्छे से गर्म कर ली हूँ। अब एक एक रोल इस तरह से उठाकर ये मैदे के और कॉर्नफ्लोर के घोल में डीप करके निकाल लेंगे। एक्स्ट्रा का जो घोल है इसे निकाल कर तेल में डालते जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसे मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है हमें। अंदर से आलू वगैरह हमारे सब पके हुए, इसके लिए जो ऊपर की कोटिंग है ना, ऊपर की लेयर, उसे ही हमें क्रिस्पी करारा होने तक फ्राई करना है। कढ़ाई में जितने आए उतने डालकर इसे हम एक मिनट के लिए ऐसे ही रहने देंगे। उसके बाद उलट पलट के फ्राई करेंगे। तो मैं फटाफट से घोल में डीप करके इसे डाल देती हूँ।
यहाँ पर मैंने मैदा और कॉर्नफ्लोर का घोल बनाई हूँ। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर ना हो ना तो आप उसकी जगह पर चावल का आटा भी थोड़ा सा लेकर घोल बना सकते हो। देखिए यहाँ पर एक मिनट हो गए। अब मैं इसे उलट पलट कर फ्राई करूँगी। कॉर्नफ्लोर की वजह से ऊपर की लेयर इसकी बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती है। ये आपस में अभी चिपक रहे हैं, थोड़ी देर बाद हम इसमें चम्मच चलाएंगे ना तो ये छुट्टे छुट्टे हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए उलटे पलटे अच्छा सा कलर आ जाए वहाँ तक मैं इसे फ्राई कर लूँगी। और आप देख सकते हो दिखने में ही पता चल रहा है कि कितने क्रिस्पी बन रहे हैं ऊपर से। ये देखिए जो टाइम पे मैंने रोल डाली थी वो टाइम पर आपस में चिपक गए थे, लेकिन जैसे जैसे ये फ्राई हो रहे हैं ना एक दूसरे से अलग अलग हो गए। तो यहाँ पर देखिए रोल का कलर बढ़िया सा आ गया है और माशाल्लाह बहुत ही क्रिस्पी करारे हो गए हैं। तो बस अभी इस टाइम पर हम इसे निकाल लेंगे। दिखने में ही पता चल रहा है कि कितने क्रिस्पी करारे बने हैं। तो ये फ्राई हो चुके हैं, मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखिए इसकी आवाज़। तो ये आप देख सकते हो कि कितने क्रिस्पी करारे दिख रहे हैं। इसकी साइड की लेयर देखकर ही पता चल रहा होगा कि देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं। अंदर से आलू तो हमारा पका हुआ ही है, बस ऊपर की लेयर को अच्छा सा हमने क्रिस्पी किया है। इसे बहुत ज़्यादा फ्राई करने में देर भी नहीं लगती है। आप बच्चों को टमाटर केचप या फिर मेयोनीज़ के साथ दोगे ना तो बहुत ही खाने में मज़े के लगते हैं। बिल्कुल इसका टेस्ट है ना, जिस तरह से पिज़्ज़ा होता है ना उसी तरह के मसाले डालकर हमने बनाया है। तो बहुत ही ज़बरदस्त लगते हैं, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। देखिए इसकी आवाज़ सुनिए, माशाल्लाह कॉर्नफ्लोर की वजह से बहुत ही ऊपर से क्रिस्पी बने। तो इसी तरह से दूसरी बैच भी मैं फ्राई कर लेती हूँ और बाकी जो है उसे हम स्टोर कर लेंगे। ऊपर से क्रिस्पी करारे और अंदर से सॉफ्ट चीज़ वाले ये PizzaRoll का कॉम्बिनेशन बहुत ही बेहतरीन लगता है। अपने मनपसंद कोई भी सॉस के साथ आप इसे खा सकते हो। मेहमानों की दावत रखी हो तो इसे स्टार्टर के तौर पर भी बना सकते हो। बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में दे सकते हो। डीप फ्रीज़र में स्टोर करके रखे हो तो अगर मेहमान अचानक से आ जाए तो फ़ौरन ही इस रोल को निकाल कर फ्राई करके दे सकते हो। रमज़ान महीने की ऐसी ही नई नई रेसिपी सीखने के लिए Channel को subscribe कर ले। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।